हेलो गाइस, इस वाले वीडियो में मैं तुम लोग को बताने वाला हूँ termux emulator में GTA5 कैसे इंस्टॉल करते हैं। मतलब बेसिकली तुम्हारे android में grand theft auto 5 तुम लोग कैसे रन कर सकते हो। उसके पहले गाइस तुम लोग को termux box अपने android में इंस्टॉल करना पड़ेगा। कुछ लोगों का कहना है ये कि termux box तुम्हारा विंडेटर से भी फास्ट होता है, एक्सागियर से भी फास्ट है और अदर emulator सबसे फास्ट है ये, तो ये भी देखेंगे। और कुछ लोगों का ये भी कहना है कि इसमें Mali सपोर्टेड होता है और डायमेंसिटी और Exynos ये सब सपोर्टेड होता है। तो इसका इंस्टॉलेशन कैसे मैं बता देता हूँ। termux box में ये ऑफिशियल वेबसाइट तुम लोग को क्रोम में खोल लेना। उसके बाद यहाँ पे तुम लोग को दो ए पी के मिलेगा, एक termux आ गया और उसके बाद termux 11, दोनों को डाउनलोड कर लेना। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी डाउनलोडेड रखा हुआ है। तो सौ एम बी का जो ऐप होगा पहले उसे इंस्टॉल कर देना यहाँ पे। आफ्टर जब हो जाएगा ये, और उसके बाद तुम लोगों को termux x eleven app दिखेगा, इसको भी तुम लोगों को इंस्टॉल कर लेना है। ओके, अब यहाँ पे इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे दिख रहा है तुम लोग को <clears throat> ये जो कोडिंग है इसको कॉपी कर लेना है। ये कोडिंग कुछ इधर उधर का नहीं है गाइस, कम्प्लीटली सेफ कोडिंग है। इसमें बस इस वाले वेबसाइट का लिंक दे रखा है जो कि हम termux box में यूज़ करेंगे प्लगइन्स डाउनलोड करने के लिए। ओके, तो यह हमने कॉपी कर लिया, इंस्टॉल हमने कर लिया। उसके बाद अगर गाइस तुम लोग को लगता है कि तुम्हारा device grand theft auto 5 run नहीं कर पाएगा, या तो जी टी ए 4 रन कर लेना, या तो उससे और छोटे-छोटे गेम्स आ गए पीसी के, वो सब भी तुम लोग रन कर सकते हो। लेकिन हर पीसी के गेम्स ये termux box जो है वो चला देगा। अभी मैं तुम्हें चेंज लॉग भी दिखाऊंगा। और आजकल का जो एक गेम आया है साइबर पंक 2077, वो भी अब ये emulator रन कर पाएगा। ओके गाइस, तो as you can see termux और termux एक्स इलेवन एप्लीकेशन हमारा दिख रहा है। तो पहले हम लोग को termux को ओपन कर लेना है और इसको अलाउ कर देना है। ठीक है, अलाउ करने के बाद गाइस यहाँ पे पेस्ट कर देना है, तुम्हें होल्ड किए रखना है इस वाइट ग्राफ में। बहुत ज़्यादा इजी tutorial है गाइस, बस एक चीज़ है, थोड़ा सा लंबा लेकिन बहुत ज़्यादा इजी है। तुम लोग को कुछ भी आ रहा है दिक्कत तो तुम लोग कमेंट में पूछ ही सकते हो। ये देखो ना, पेस्ट कर दिया मैंने, उसके बाद यहाँ पे एंटर मार दूंगा। उसके बाद देखो ये बोल रहा है कि एक प्रोग्राम आएगा, बस तुम उसको क्लिक अलाउ कर देना है। परमिशन हमने अलाउ कर दिया है, लिख रखा है if you denied permission change it manually by termux. Okay, हमने अलाउ कर दिया है और उसके बाद ये अपडेटिंग termux package लेने लगेगा। और इसके लिए तुम लोग को डाटा कितना चाहिए, कई बार हम लोगों को डाटा का कमी पड़ जाता है, तो तुम लोगों को कम से कम एक दो जी बी डाटा रखना पड़ेगा इसके लिए। या तो तुम अपने दोस्त के घर चले जाना, वहाँ से तुम वाईफाई लेके और डाटा से कर सकते हो। वैसे तो ये ऐप बताता है 600 से 700 एम बी ले रहा है, लेकिन ले लेता है ये 1 से 2 जी बी।
तो यहाँ पे अपडेटिंग termux पैकेज हो जाएगा। इसके बाद फिर क्या करना है बताता हूँ मैं तुम लोग को। जब तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो गाइस प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ऐसे ही मज़ेदार ट्यूटोरियल्स के लिए। और विंडोज़ गेम्स कैसे android में चलाते हैं और कैसे पी एस वीटा का गेम android में चलाते हैं, कैसे स्मूथ करते हैं, परफॉर्मेंस इंक्रीज़ कैसे करते हैं, कैसे स्विच का गेम्स android में चलाते हैं, या कोई भी emulator हो गया प्लेस्टेशन 2 का कैसे android में चलाते हैं, सारे मैंने इस वाले चैनल में tutorial डाल रखा है गाइज। ऐसे ही चैनल्स के लिए मेरा tutorial वाला ये चैनल है। और हर मोबाइल में कैसा परफॉर्मेंस देगा emulator ये भी मैं अपने इस वाले चैनल में डालता रहता हूँ गाइज। ओके, तो अगर तुम लोग को किसी भी मोबाइल में बेंचमार्क करवाना है, कोई भी emulator है, तो तुम मेरे को कांटेक्ट कर सकते हो, मैं उसका वीडियो फिर अपलोड कर दूंगा और डिस्क्रिप्शन में तुम्हारा नाम दे दूंगा। और उसके बाद तुम्हारे चैनल का नाम डिस्क्रिप्शन देने के बाद, और यहाँ पे देख सकते हो गाइस, यहाँ पे इंस्टॉलिंग नेसेसरी पैकेजेस यहाँ पे अभी आ रहा है। थोड़ा सा वेट ओवर कर लेंगे। मेक श्योर जो तुम्हारा इंटरनेट कनेक्शन है गाइस फास्ट है, या तो वाईफाई भी है तो उससे भी काम बन जाएगा। अगर स्लो इंटरनेट कनेक्शन हुआ कोई टेंशन नहीं, बस थोड़ा सा टाइम लेगा लेकिन हो जाएगा। फिर देख सकते हो उसके बाद यहाँ पे जो तुम्हारा फ़ाइल है वो डाउनलोडिंग लेना स्टार्ट हो जाएगा। और तुम लोग को बाद में कुछ क्लिक नहीं करना, जैसे जैसे मैं बताऊंगा वैसे वैसे तुम लोग को क्लिक करना है यहाँ पे। ओके गाइज, और यहाँ पे हमारा डाउनलोड जो है वो स्टार्ट हो रखा है। तो इतना सब होने के बाद साठ एम बी का एक फ़ाइल होगा और एक फ़ाइल दो सौ एम बी का एज you can see ऊपर। ऐसा फाइल होने के बाद तुम लोग को पूछेगा यहाँ पे स्टेजिंग करना है या गी कस्टम करना है। तो गाइस तुम लोग को प्रेस वन करना है, स्टेजिंग करना है। ओके, और सेकंड वाला अभी कुछ काम का नहीं है तुम लोग के। अब यहाँ पे जो है हमारा जो डाउनलोड है वो स्टार्ट हो जाएगा, वाइन डाउनलोडिंग। और वाइन डाउनलोडिंग के लिए गाइस मैंने ऑलरेडी तुम लोग को बता दिया है, कम से कम 600 से एक जी बी होना चाहिए, या तो ज़्यादा से ज़्यादा मान लो दो जी बी। ओके गाइस, ज़्यादा से ज़्यादा दो जी बी लगेगा और कम से कम वन जी बी लगेगा। इतना डाटा तुम्हारे लोग के जो मोबाइल है उसमें होना चाहिए। और उसके बाद गाइस यहाँ पे देखो दो ऑप्शन पूछेगा, बोल रहा है पहले तुम्हारा मोबाइल अगर रूट है तो सेकंड यूज़ करो, और अगर रूट नहीं है मतलब नॉर्मल डिवाइस है, कुछ सेटिंग वेटिंग तुमने नहीं कर रखा तो, तो वन सेलेक्ट करोगे। तो मैंने यहाँ पे वन कर दिया। अब मैं गाइस उसके बाद बता देता हूँ, रूट वाले अगर तुम्हारा डिवाइस अगर रूट वाला है तो उसमें क्या है, थोड़ा परफॉर्मेंस इंक्रीज़ हो जाएगा, लेकिन मैं यही रिकमेंड करूँगा कि तुम लोग वन दबा देना, वहाँ पे रूट करना वहाँ पे ज़रूरी नहीं है। उसके बाद ये जो है फाइनली ये जो प्रोसेस है वो फाइनलाइज हो गया है। उसके बाद गाइस ये थोड़ा सा टाइम और लेता है और फाइनलाइज होना स्टार्ट हो जाता है। और जो अब मैं स्टेप्स करूँगा वो तुम लोग को करना है आफ्टर जब तुम्हारा विंडो ओपन हो जाएगा मोबाइल में। और कोशिश करना गाइस कि ये नहीं कि direct high end games direct तुम लोग ट्राई कर दोगे, GTA5 direct तुमने कॉपी कर दिया अपने मोबाइल में, तो अब टाइम इतना लगा, उसके बाद पता नहीं कैसा परफॉर्मेंस है। कोशिश करना पहले छोटा सा कोई गेम होगा काउंटर स्ट्राइक या तो कोई भी मोटो जी पी टाइप, तुम वो पहले प्ले करके देखना कि क्या एफ पी एस आ रहा है। ओके, तो इसको कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं termux box को, ये भी मैं इस वाले वीडियो में बता रहा हूँ। थोड़ा सा जो वीडियो है वो बड़ा हो जाएगा, और देख सकते हो यहाँ पे इंस्टॉल सक्सेस हो चुका है और लेटेस्ट पैच में हम लोग को देखने मिल जाएगा साइबर पंक 2077 को वाइन के अंदर फिक्स कर दिया गया है। तो तुम लोग वो गेम भी चला सकते हो साइबर पंक 2077 अपने मोबाइल में, जो कि हाई एंड गेम्स में नंबर वन में है और उसके बाद ही कोई और गेम्स आता है। बहुत ज़्यादा बड़ा साइज़ का गाइस, तो कोशिश करना, मैंने यही टिप्स बता दिया, छोटा सा पहले गेम ट्राई करना है यहाँ पे एक डेढ़ जी बी का डाल के। ओके, तो यहाँ पे इसके बाद गाइस तुमको वन दबाना है। ओके, और ये मत कर लेना, कहाँ गया यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा तुमको अपडेट करने का, अपडेट मत कर लेना इसको, तो वन दबा देना उसके बाद। अब गाइस वन दबाने के बाद देखो लिख रखा है starting Termux app to start enter one terminal. Okay, यहाँ पे इतना हो गया। अब हमें क्या करना है, ये टर्मक्स एक्स इलेवन है ना, बस ये खोल देना। ओके गाइस, बस ये मैंने जो है ये ओपन कर लिया है। अब देखो थोड़ा सा लोडिंग लेगा, वहाँ पे जो हमारा विंडो है वो खुल चुका है। आ, देख सकते हो ये रहा हमारा विंडो, ये रहा स्टार्ट मेनू, और यहाँ पे कुछ ऐप्स तुम लोग को मिल जाएंगे। अब गाइस इसको भी कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा, ये नहीं कि ये अभी रेडी हो चुका है, अभी इसको कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा। अब गाइस यहाँ पे क्या डालना है, यहाँ पे पहले तुम लोग अपना वो दे देना कि तुम लोग का प्रोसेसर कौन सा है। अगर तुम लोग का प्रोसेसर है माली, ओके गाइस माली, तो यहाँ पे उस अनुसार से तुम लोग को ड्राइवर यूज़ करना है। और अगर तुम लोग का Snapdragon का प्रोसेसर है तो उस अनुसार से तुम लोग को यहाँ पे चेक करना है। ओके, फॉर मी यहाँ भी मैं Snapdragon eight fifty five processor में ये चला रहा हूँ। टर्निप, अगर तुम लोग को पता नहीं कि कौन सा तुम यूज़ कर रहे हो Snapdragon का प्रोसेसर या तो कोई भी प्रोसेसर तुम लोग को पता नहीं, तो तुम लोग यहाँ पे ऊपर क्लिक कर देना, ठीक है, टर्निप मेन में यहाँ पे। और अगर देखो गाइस तुम लोग का अगर या तो माली प्रोसेसर है, एक मिनट, एक, या तो माली है या तो डायमेंसिटी है, तो तुम यो ये तीनों भी ट्राई कर सकते हो। कि वर्जियल मेसा यहाँ पे दे रखा है, लेटेस्ट वर्जन है दोनों। और यहाँ पे देखो ये टर्निप का हो गया। उसके बाद D three D not installed जो आता है उसको कैसे फिक्स करना है यहाँ पे। इससे गाइस डी एक्स वी के से बढ़िया परफॉर्मेंस आता है। ये परफॉर्मेंस का भी मैं अभी इस वाले वीडियो में तुम लोग को बता देता हूँ। इससे बढ़िया परफॉर्मेंस आता है, 2.2 स्टेबल है, ग्राफिक्स ग्लिच होने नहीं देता, और अधिकतर डिवाइस में ये सपोर्ट रहता है, और अधिकतर डिवाइस में ये ज़्यादा सपोर्ट रहता है, 103 ये वाला। ओके गाइस, और लेकिन मैं यहाँ पे 2.2 डाल रहा हूँ और ये हमारा उसके बाद इंस्टॉल हो जाएगा। ओके, अब हमारा ये वीडियो मेमोरी चार कर सकते हो, चार जी बी, और उसके बाद जी पी यू नेम जो मर्जी तुमको वो डाल दो। और उसके बाद देख सकते हो मैक्स your open G L तुम लोग का यूज़ हो रहा है, और यहाँ पे ये सी पी यू का एफिनिटी है, कितना यूज़ करना है कितना नहीं करना।
ओके गाइस, अब हमारा termux emulator जो है वो रेडी हो चुका है ये। तो इसमें अब हम लोग जो मर्ज़ी वो गेम खेल सकते हैं। अब गेम कैसे खेलना है गाइस ये बता देता हूँ तुम लोग को। आ, जो भी तुम्हारा गेम है उसको एक्सट्रैक्ट करके अपने डाउनलोड वाले फोल्डर में रख लेना है। ओके, डाउनलोड वाले फोल्डर में रखने के बाद जैसे कि मैंने डाल रखा अपने डाउनलोड वाले फोल्डर में Ferrari, Jagged, Left four Dead two, Moto G P, ये सब गेम डाल रखा है। तो तुम लोग भी ऐसी गेम डाल लेना और कोशिश करना कि वो गेम एक्सट्रैक्टेड होने चाहिए, सेटअप नहीं होना। सेटअप डालोगे तो फिर टाइम और लग जाएगा। ओके गाइस, चलो आई होप ये जो वीडियो तुम लोग को पसंद आया होगा और कोशिश करना grand theft auto five direct ना चलाओ, पहले कोई छोटा मोटा गेम चला लेना इसमें। Okay, have a nice day guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, tata.